दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं मिस्टर Richard templar की book the rules of money से रूल नंबर नाइन के बारे में। और रूल नंबर नाइन जो ये कहता है कि decide what you want money for, यानी कि सबसे पहले आपको बहुत ही क्लियर तरीके से ये तय करना होगा कि आप धन या दौलत क्यों चाहते हैं, आप वास्तव में अमीर बनना क्यों चाहते हैं। वैसे अगर आप ध्यान से देखें तो रूल नंबर टू और थ्री भी यही बात समझाते हैं कि हमें अपने धन का ऑब्जेक्टिव सेट करना है, हम कितना धन कब तक बनाना चाहते हैं, ये सब कुछ सेट करना है। लेकिन साथ ही साथ अब ये रूल ये समझाता है हमें कि वो धन हम क्यों चाहते हैं, यानी कि हम जितना पैसा कमाना चाहते हैं, जितना धन दौलत कमाना चाहते हैं, वो हम क्यों कमाना चाहते हैं, ये हमें बहुत ही क्लियर तरीके से स्पष्ट करना होगा। आपको बिल्कुल साफ-साफ ये लिख कर रखना होगा कि आप जो भी धन दौलत कमाना चाहते हैं वो क्यों कमाना चाहते हैं। इसके पीछे लॉजिक ये है कि अगर आप जो धन कमाना चाहते हैं उसके पीछे जो कारण है वो उचित है, मीनिंगफुल है, वर्थ है, तो ये हमेशा आपको मोटिवेट करेगा, आपको प्रेरित करेगा कि आप अपने काम में ईमानदारी से डिसिप्लिन के साथ जुटे रहें। और जब आप अपने काम में ईमानदारी से डिसिप्लिन के साथ जुटे रहते हैं तो ही आप अपने लक्ष्य को हासिल कर पाते हैं। आपने रूल नंबर फाइव में देखा होगा कि आलस हमारा सबसे बड़ा दुश्मन होता है और अगर आपको आलस भगाना है तो आपको अंदर से मोटिवेट रहना होगा। और ये जो रूल है कि आपको अपने धन कमाने के पीछे जो लक्ष्य है, जो कारण है, वो स्पष्ट करना होगा। अगर आप स्पष्ट करते हैं तो आपको वो वजह मिल जाती है कि आपको क्यों काम में जुटे रहना है, क्यों आपको आलस नहीं करना है। तो इसलिए ये जो रूल है ये हमें समझना ज़रूरी है और हमें अपने धन कमाने के लक्ष्य के पीछे जो भी कारण है, जो भी वजह है, वो लिखना ज़रूरी है, ताकि जब भी हम डीमोटिवेट हों तो ये हमें प्रेरित कर सके अंदर से और हम अपने काम में वापस से जुट सकें और काम को आगे बढ़ा सकें। दोस्तों, आप देखेंगे कि हम जो भी धन या दौलत इकट्ठा करेंगे, जो भी धन या दौलत कमाएंगे, वो हम उन चीज़ों पे खर्च करना चाहते हैं जिन चीज़ों से हमें लगता है कि हमें संतुष्टि या फिर खुशी मिलेगी। लेकिन कमाए हुए धन दौलत से हमें खुशी और संतुष्टि मिलेगी ही मिलेगी, इस बात की कोई गारंटी नहीं होती है। तो हमें इस बात को पहले ही समझना होगा कि ज़रूरी नहीं है कि हम धन दौलत कमा भी लें तो हमें खुशी और संतुष्टि मिल जाए। वास्तव में हम अपनी लाइफ को कैसे जीना चाहते हैं, हमारी लाइफ का अल्टीमेट मकसद क्या है, हम किस तरह का जीवन जीना चाहते हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि हम प्लान करें। प्लान आउट करके जब हम समझते हैं कि हमारे धन कमाने के पीछे वास्तविक मकसद क्या है, वास्तविक लक्ष्य क्या है, वास्तविक वजह क्या है, तो हम एक बेहतर सिचुएशन में होते हैं कि हम अपनी लाइफ में बेहतर डिसीजन ले सकें। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आपको अपने दोस्तों के साथ खुश रहना पसंद है, अगर आपको अपने दोस्तों से बात करना पसंद है, उनसे बात करने में आपको खुशी मिलती है, तो इसके लिए शायद आपको बहुत ज़्यादा धन दौलत कमाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आपको खुशी और संतुष्टि मिल जाती है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं जो हमें बताते हैं कि अगर हम अपने धन कमाने के लक्ष्य के पीछे जो वजह है वो स्पष्ट करते हैं तो ये हमारे लिए काफ़ी बेहतर होता है और ये हमें हमारे धन के गोल को पाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल भी होता है। इसके अलावा आप ये भी देखेंगे कि बहुत सारे लोग जो ये नहीं जानते हैं कि वो कमाए हुए धन दौलत का क्या करें, तो वो अपने धन दौलत को यूं ही नशे पानी में, दारू पानी में, ड्रग्स में और ऐसी चीज़ों में खर्च करते हैं जिनका कोई भी मीनिंग नहीं होता है। तो इस बात में कोई भी सेंस नहीं है कि आप भी धन दौलत कमाएं और आपके पीछे कुछ खास वजह ना हो और आप यूं ही खुशी और संतुष्टि पाने के लिए दारू, शराब, जुए, ड्रग्स या इन चीज़ों में वो पैसे खर्च कर दें। और दोस्तों, धन कमाने के पीछे जो वजह है वो स्पष्ट करने का एक बड़ा कारण ये है कि आप जो भी धन दौलत कमाना चाहते हैं वो धन दौलत कमाने के पीछे जो वजह है उसको अलग-अलग तरीक़ों से हासिल किया जा सकता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि अगर आप सिर्फ इस बात से डरते हैं कि कल आपके घर परिवार के ऊपर कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई तो आपके पास अगर पैसे नहीं होंगे तो आप क्या करेंगे, तो सिर्फ इस वजह से अगर आप पैसे कमा रहे हैं तो इसके लिए एक बेहतर विकल्प ये है कि आप कि आप एक अच्छे कवरेज वाला लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ प्लान ले लें जिसमें कि आपके और आपके पूरे परिवार की जो हेल्थ है वो कवर हो जाए और लाइफ इंश्योरेंस भी वहाँ पे रहे। तो अगर आपके घर में परिवार में कुछ अनिश्चितता होती है तो इससे आपके परिवार पे कोई इफेक्ट ना हो, जो आपकी मेन चिंता है वो आपकी मिट जाती है अगर आप हेल्थ इंश्योरेंस में या फिर लाइफ इंश्योरेंस में इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो। तो इस तरह की छोटी-छोटी और बहुत बड़ी-बड़ी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है कि अगर आप धन कमाने के पीछे जो वजह है अगर वो स्पष्ट करते हैं तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलता है कि आप बेहतर डिसीजन ले सकें और आगे बढ़ सकें। तो दोस्तों, आई होप कि आपको इस वीडियो से जो मेन मैसेज है वो मिला होगा कि आपको अपना जो धन कमाने के पीछे जो वजह है वो आपको ज़रूर लिखना चाहिए। अगर आप लिखते हैं तो आप अपने बारे में काफ़ी कुछ जान पाते हैं कि आपको धन दौलत क्यों कमाना है और वो वजह क्या है। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए। और अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।